ओम नमः शिवाय। तो भक्तों, आज मैं आपको बताऊंगा एक बहुत ही प्राचीन नींबू से vashikaran का मंत्र, जिससे कि आप अपने पति, अपने प्रेमी, किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं। ये मेरे एक करीबी घनिष्ठ मित्र ने बनाया था वीडियो इस पर, और उसके बाद जो है उसने मुझे बताया कि ये हंड्रेड परसेंट काम करता है, आज तक ये किसी के लिए खाली नहीं गया। तो इसके लिए आपको क्या चाहिए होगा, एक नींबू, एक चक्कू और मार्कर। बस इन तीन चीज़ों से आप इस यंत्र को बना सकते हैं, जिसके बाद चाहे वो कितना भी पत्थर दिल क्यों ना हो आपका साथी, वो भी आपके यहाँ पर पानी भरेगा। इस प्रयोग से पत्थर दिल भी पिघलते हैं, और ये लाखों लोगों पर टेस्ट करने के बाद मैं आपको बता रहा हूँ। इससे पहले मेरे मित्र ने इसको जो है टेस्ट किया है, इसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ कि इसको कैसे करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है कि नींबू के दोनों तरफ नाम लिख देना जिसको भी आप अपने वश में करना चाहते हैं। आप कोई भी स्याही यूज़ कर सकते हैं इसमें, लाल, नीला, कोई भी काला रंग आप यूज़ कर सकते हो, लेकिन ध्यान रहे कि इसके बीच में आपको प्लस का साइन बनाना है। अब आप यहाँ पर लिख सकते हैं प्लस के बाद आपके साथी का नाम, जिसको भी आप आकर्षित करना चाहते हो। और याद रहे, इनके आप, इनके बाद आपको जमा का साइन बनाना है, और जो इनके एंड होंगे और इनका जो सिरा होगा वहाँ पर आपको स्वास्तिक बनाना है। स्वास्तिक आपको दोनों तरफ बनाना होगा। इसके बाद आपको क्या करना है कि इसके चार टुकड़े कर देने हैं। लेकिन इसको पूरा काटना नहीं है।
जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसके चार टुकड़े हो गए हैं। अब आपको हर एक टुकड़े पर जमा का साइन बनाना है। हर एक पर जमा का साइन बनाना है आपको, सिर्फ एक, सिर्फ एक साइन बनाएं। और फिर ये आपको रख देना है किसी चौराहे पे, किसी ऐसे स्थान पे जहाँ पर कोई आता जाता ना हो, या फिर इसे आप अपनी छत पे भी रख सकते हैं। इसके बाद होगा ये कि सिर्फ हफ्ते भीतर, हफ्ते के भीतर आपका जो भी प्रेमी होगा वो आपके प्यार में इतना व्याकुल हो जाएगा कि आपको देखे बिना रह नहीं पाएगा। इसके बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप काली विद्या डॉट कॉम पर जाकर इसका विस्तृत टेक्स्ट देख सकते हैं कि किस तरह से इसको करना है। और अगर कोई दिक्कत परेशानी आए तो मुझे कॉल कीजिएगा triple nine two eight four सोलह पच्चीस पर। धन्यवाद।